रेणुकूट सोनभद्र यूपी पिपरी थाना क्षेत्र के रेणुकूट रेलवे स्टेशन के पास स्थानीय लोगों ने गौमांस के साथ दो युवक को धर दबोचा। आरोपी के पास बोरी में बछड़े का अवशेष मिलने से स्थानीय लोगों का पारा और भी बढ़ गया। लोगों की घंटों पूछताछ के बाद भी दोनों आरोपी सीधा जवाब देने से बचते रहे। इस संबंध में समाज सेवी विजय प्रताप सिंह ने बताया कि शुक्रवार को लगभग साढ़े तीन बजे उन्हें सूचना मिली कि रेलवे स्टेशन के समीप दो युवक बछड़े का मांस बेच रहे हैं। सूचना पर जब वहां पहुंचे तो दो युवक बोरिया में भरकर बछड़े का मांस बेच रहे थे। मांस बेच रहे युवक ने बताया कि उन्होंने बछड़े को सुबह हिंडाल्को पेट्रोल पंप के पास घायल अवस्था में पाया था और वहां से लाकर उसे काटकर बेच रहे थे। समाजसेवी विजय प्रताप सिंह ने इसकी सूचना तत्काल पुलिस को दी। पुलिस आरोपियों को पकड़कर थाने ले गई। वहीं गौवंश के काटने की सूचना पर बड़ी संख्या में हिंदू संगठनों से जुड़े लोग थाने पर पहुंचे। आरोपियों पर बड़ी कार्रवाई की मांग की। विश्व हिंदू परिषद के विजय सिंह ने घटना की निंदा करते हुए कहा, गौवंश काटने वालों पर कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए। बड़ी संख्या में हिंदूवादी संगठनों की पहुंचने पर सीओ पिपरी अमित कुमार भी थाने पर पहुंचे और उन्होंने आश्वासन दिया कि आरोपियों पर कार्रवाई की जाएगी। पूरे मामले पर एडिशनल एसपी कालू सिंह ने बताया, शुक्रवार दोपहर में पिपरी थाना पुलिस को सूचना मिली हुई थी कि दो व्यक्ति बोरे में गौमांस लेकर जा रहा है। इस सूचना पर तत्काल पिपरी पुलिस मौके पर पहुंची और दोनों व्यक्तियों को हिरासत में लिया। आरोपियों के पास एक बोरा बरामद हुआ जिसमें गौमांस और अवशेष प्राप्त हुए। हिरासत में लिए गए व्यक्ति वीर शाह कुरैशी उर्फ मोनू आकाश साहनी उर्फ बिट्टू निवासी रेणुकूट हैं। इनके विरुद्ध मुकदमा पंजीकृत कर विधिक कार्रवाई की जा रही। जिला संवाददाता कामेश्वर विश्वकर्मा की रिपोर्ट।
आज दोपहर साढ़े तीन के आसपास थाना पिपरी क्षेत्र में पुलिस को सूचना प्राप्त हुई कि दो व्यक्ति एक बोरे में गोमांस लेकर जा रहे हैं। इस सूचना पर तत्काल थाना पिपरी पुलिस मौके पर पहुंची। दो व्यक्तियों को हिरासत में लिया गया। उनके पास एक बोरा बरामद हुआ जिसमें गौमांस व गौ अवशेष प्राप्त हुए हैं। हिरासत में लिए गए व्यक्ति वीर साहब कुरैशी उर्फ मनु व आकाश साहनी उर्फ।